बहरीन में हुए एशियन क्रिकेट काउंसिल की बैठक के बाद से pakistan cricket board यानी कि PCB बौखलाया हुआ दिख रहा है। तो पाकिस्तान के पूर्व कप्तान javed miandad ने भारत के खिलाफ एक बार फिर से जहर उगला है। एक तरफ PCB भारत में होने वाले विश्व कप को लेकर गीदड़भभकी दे रहा है, तो javed miandad जो कि भारत के खिलाफ बोलने के लिए जाने जाते हैं, उन्होंने एक बार फिर से बदजुबानी की है। आज इसी विषय पर बातचीत करूंगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज बाइस्कोप और मैं हूं राकेश रंजन। बहरीन में एशियन क्रिकेट काउंसिल की बैठक हुई। ये जो बैठक थी वो इसलिए हुई थी कि जो asia cup होने वाला है उसकी मेजबानी के बारे में फैसला लिया जा सके। और जैसा कि आप जानते हैं कि अक्टूबर दो हज़ार बाईस में एशियन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष jai sahah ने कहा था कि asia cup किसी न्यूट्रल वेन्यू पर होगा और इस पर पाकिस्तान को आपत्ति थी और इन्हीं सब चीजों को लेकर बहरीन में ये ए सी सी की बैठक की गई। और इस बैठक में यह निर्णय लिया गया कि asia cup जो है कहां पर आयोजित की जाएगी, इसका फैसला अगले महीने मार्च में होगा। मेजबानी पाकिस्तान के पास ही रहेगी, लेकिन आयोजन स्थल क्या होगा इस पर जो निर्णय है वो मार्च में लिया जाएगा। और यह फैसला आते ही पाकिस्तान का गुस्साना सामने आ गया और उनकी बदजुबानी भी सामने आने लगी। pakistan क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के जो आपको अध्यक्ष हैं najam sethi, उन्होंने एक बार फिर से गीदड़भभकी दी है। जैसा कि आप जानते हैं कि इससे पहले जो PCB के पूर्व चेयरमैन थे रमीज राजा, उन्होंने भी गीदड़भभकी दी थी और इनकी और उनकी दोनों की गीदड़भभकी एक समान ही है। najam sethi ने कहा कि देखिए, अगर भारत asia cup खेलने भारत पाकिस्तान नहीं आता है तो पाकिस्तान भी वनडे विश्व कप खेलने के लिए भारत नहीं जाएगा, अपनी टीम को वहां पर नहीं भेजेगा। तो ये बातें उन्होंने दोहराई हैं जो उनके पूर्ववर्ती ने कही थी, उसी बात को najam sethi ने भी दोहराया है। लेकिन इन सब के बीच जो पाकिस्तान के पूर्व कप्तान हैं javed miandad, उनका बयान आया है। और आप जानते हैं कि javed miandad भारत के खिलाफ जहरीली जुबान बोलने के लिए जाने जाते हैं। वो हमेशा ही भारत के खिलाफ बोलते रहे हैं और एक बार फिर उन्होंने बोला है और उन्होंने कहा कि देखिए, भारत जो है वो क्रिकेट नहीं चलाता और इस मामले में आईसीसी को दखल देनी चाहिए। आ, उन्होंने आगे कहा कि मैंने तो पहले ही कहा था, नहीं आना तो bhaad mein jai bharat, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आईसीसी का काम है। अगर ये चीजें आईसीसी कंट्रोल नहीं कर सकती तो गवर्निंग बॉडी का क्या काम। उन्होंने आगे कहा कि भारत होगा तो अपने लिए होगा, हमारे लिए या दुनिया के लिए नहीं। उन्होंने आगे कहा, आओ खेलो, खेलते क्यों नहीं, भागते हैं। तो आप Javed Miandad से इससे ज्यादा की उम्मीद भी नहीं कर सकते, वो इसी तरह की बात कहने के लिए जाने जाते हैं, आप भले ही वो असलियत से कोसों दूर हो। अब देखिए, जब वो कहते हैं कि भारत क्रिकेट नहीं चलाता तो ये कहते वक्त वो ये भूल जाते हैं कि जो आईसीसी है उसको भी जो फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलता है, वित्तीय सहायता मिलती है, उसमें ज्यादातर हिस्सा जो है वो भारत की कंपनियों का ही होता है। तो इसलिए आप ये नहीं कह सकते कि भारत जो है आईसीसी नहीं चलाता। ये बात सही है कि आईसीसी चलाता है, लेकिन देखिए भारत के अपने रिजर्वेशन है। भारत का सुरक्षा का एक कारण है जो कि पाकिस्तान के लिए वो हमेशा कहते आया है। इसके अलावा भारत पाकिस्तान के जो रिश्ते हैं वो भी भारत को पाकिस्तान आने से रोकता है। तो ये बातें तो होनी ही है। अब पाकिस्तान कहता है कि हम भारतीय टीम को सुरक्षा देंगे, लेकिन जो देश अपने पूर्व प्रधानमंत्री को सुरक्षा दे पाने में, दे पाने में नाकाम रहता है, अभी कुछ दिन पूर्व ही वहां पे पूर्व प्रधानमंत्री पर हमला हुआ था, तो उसकी बातों पर यकीन करना किसी भी देश के लिए कठिन है। अब जब Javed Miandad ये कहते हैं कि भारत खेलता क्यों नहीं, तो अरे भाई, भारत ने खेलने से कब इनकार किया? भारत तो कह रहा है कि हम asia cup खेलेंगे, लेकिन न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेंगे और उसमें आपसे भी मुकाबला करेंगे। आपके देश की टीम से डरने की कोई बात ही नहीं है। ये क्रिकेट है, हार जीत होते रहती है, कभी आप जीतते हैं, कभी भारतीय टीम जीतती है। तो खेल से भागने का सवाल नहीं उठता। सिर्फ आयोजन स्थल को लेकर जो है वो समस्या है कि पाकिस्तान में खेलने के लिए भारतीय टीम तैयार नहीं है, क्योंकि वहां पर जो है कुछ मामले हैं और वो उस मामले को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। इसके अलावा अगर हम कहें कि जो एशिया कप से अगर पाकिस्तान किसी तरह की बात करता है, तो अगर मान लीजिए कि भारत जो है एशिया कप से अपने को विड्रॉ कर ले, तो क्या एशिया कप हो पाएगा? जितने भी प्रायोजक हैं उसमें से अधिकांश एशिया कप से हट जाएंगे और फिर उसका आयोजन क्या संभव हो पाएगा? आपको यह भी बता दूं कि एशिया कप से भारत जो है एक पैसे नहीं लेता। हाँ, लेकिन पाकिस्तान और अन्य देश जो हैं वो एशिया एशियन क्रिकेट काउंसिल से वित्तीय सहायता लेते हैं। तो अगर एशिया कप नहीं होता तो नुकसान भारत का नहीं होगा, नुकसान जो है वो पाकिस्तान का होगा।
इसके अलावा एक और बात जो najam sethi ने कही कि वो वनडे विश्व कप खेलने के लिए भारत अपनी टीम को नहीं भेजेंगे, इसे सुनकर आप हंस सकते हैं, हंस, ये हास्यास्पद बात ही है। आप ही समझिए कि आईसीसी वर्ल्ड कप खेलने के एवज में पाकिस्तान को जो पैसे मिलते हैं, अगर वो भारत खेलने के लिए नहीं आता तो वो पैसे नहीं मिलेंगे। तो क्या पाकिस्तान और PCB यानी pakistan cricket board अभी इस स्थिति में है कि वो इतने बड़े नुकसान को झेल सके? जवाब है नहीं। देखिए, भारत से पंगा लेना हमेशा पाकिस्तान को महंगा पड़ता है और मुझे लगता है कि PCB और उसके जो पाकिस्तान के पूर्व खिलाड़ी हैं उनको भी इस बात का एहसास होना चाहिए कि वो कुछ ऐसी जहरीली बदजुबानी न करें जिससे पाकिस्तान क्रिकेट को नुकसान हो। अभी के लिए इतना ही, इजाजत दें, नमस्कार।
Welcome to चाचा मामा दंगल। हास्य अदाकार संजय मिश्रा से गुजारिश है कि वह अखाड़े में कूदें और फुलटुस को ट्रॉफी से नवाजें।
लगता है समाधि ले लिए।
अरे बुला रहे हैं, अरे बोल रहे हैं, उठा लो।
टॉप टेक सीमेंट, जो जोड़े तो छोड़े नहीं, मजबूती ही हमारी पहचान।